हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं Application of Integration मैथमेटिक्स का जो चैप्टर है आपका, उसके रिगार्डिंग हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, बोला गया है find the area of the region bounded by the ellipse, और ये हमारे पास Ellipse का इक्वेशन दे रखा है। तो इसका एरिया हमको निकालना है Integration का हेल्प से। बात समझ में आया? हम लोग Integration करके इस सॉल्यूशन इसका निकालेंगे, इसका एरिया निकालेंगे। तो देखिए Ellipse होता क्या है, थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा। मैं ऐसा मान रहा हूँ कि आपको नहीं पता है। तो Ellipse एक प्रकार का आप जानते हैं शेप होता है, ठीक है। Ellipse क्या होता है, एक तरह का शेप होता है। अगर मैं आपको छोटा सा बताना चाहूँ तो देखिए, जैसे ये, ये शेप आपको दिख रहा है ना, ये मान लीजिए एक Ellipse है हमारा, ठीक है। ये वाला जो शेप है, जैसे मैं यहाँ पे चलिए इसको ड्रॉ करके आपको एक दिखाता हूँ, ठीक है। ये पूरा सर्कल नहीं होता है, ये थोड़ा सा अलग टाइप का होता है, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं, अगर ये हमारा, अगर हम सेंटर पॉइंट ले लेते हैं, फोकस ले लेते हैं, तो यहाँ से यहाँ तक का एक हमारा जो एक्सिस होगा, इसको, इस एक्सिस को बोलते हैं माइनर एक्सिस, और इस एक्सिस को हॉरिजॉन्टल जो हमारा है इसको बोलेंगे मेजर एक्सिस, क्योंकि ये बड़ा है इसलिए मेजर बोल रहे हैं। तो ये मेरा जो शेप है वो Ellipse का है, ये मेरा Ellipse हुआ। इसका जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होता है, standard equation, standard equation of ellipse, वो क्या होता है, तो मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। वो स्टैंडर्ड होता है x square by a square plus y square by b square equal to one. This is our standard formula, standard equation of ellipse, ठीक है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, देखिए इसी फॉर्मेट में आपको दिख रहा है, यहाँ भी कंपेयर करेंगे। जब हम अपना इस गिवन इक्वेशन को स्टैंडर्ड इक्वेशन के साथ जब कंपेयर करेंगे तो ए स्क्वायर, ये वाला क्या है, ए स्क्वायर है, ये बी स्क्वायर का वैल्यू है। तो ए का प्लेस पे हमको क्या मिलेगा, फोर, और बी के वैल्यू हम, हमको क्या मिलेगा, थ्री। ये बात आपको समझ में आ गया। तो यहाँ से अब हम अपना सॉल्यूशन को स्टार्ट करते हैं। तो आपके पास ए पता चल गया, हम लोग कंपेयर कर सकते हैं। सिक्सटीन का, सिक्सटीन क्या है मेरा स्क्वायर है, इसका ए का वैल्यू निकालेंगे तो आ गया फोर, अब बी का वैल्यू आ जाएगा थ्री। इतना क्लियर है आपको, ए और बी आ गया है। अब छोटा सा मैं आपको एक ग्राफ के साथ भी बताना चाहूँगा ताकि आपका जो अंडरस्टैंडिंग है वो पूरा क्लियर हो जाएगा। देखिए तो यहाँ पे मैं एक छोटा सा ग्राफ के माध्यम से आपको बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए ये हमारा वाई एक्सिस है और ये हमने लिया है एक्स एक्सिस, कोई दिक्कत यहाँ तक आपको नहीं होना चाहिए। देखिए ये जो ग्राफ है हमारा, ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस, ये Ellipse को दो तरीके से बनाया जा सकता है। या तो ये Ellipse हम लोग ऐसा बना सकते हैं, या कोई ऐसा भी तो Ellipse बना सकता है, कोई ऐसा भी बना सकता है। देखिए इस टाइप का ही बना सकता है। तो अब मेरा बात आया कि ये जो क्वेश्चन है वो हमको क्या बोला, ऐसा बना के सॉल्व करो या ऐसा बना के सॉल्व करो। तो हम लोग इसका पता कैसे लगाते हैं, आपको देखना है अपना क्वेश्चन में ए और बी का वैल्यू कौन, कौन सा बड़ा है। तो यहाँ पे देखिए ए स्क्वायर का वैल्यू बड़ा है, अब बी स्क्वायर का वैल्यू नाइन है जो सोलह से छोटा है, तो ये वाला बड़ा है, ए बड़ा है, देख रहे हैं ना। तो अगर ए का वैल्यू बड़ा आ रहा है तो हम लोग Ellipse बनाएंगे इस तरह से। अगर बी का वैल्यू बड़ा रहता, यहाँ पे अगर सिक्सटीन रहता, नाइन यहाँ रहता, तो Ellipse बनेगा इस तरह से। ये एक छोटा सा ट्रिक आप ध्यान रखिए। अगर ए बड़ा है, ए स्क्वायर का वैल्यू बड़ा है तो ऐसा Ellipse बनेगा। अगर बी छोटा है या बी बड़ा रहता तो ऐसा बनता। ये बात समझ में आ गया। तो क्वेश्चन के हिसाब से हम तो ये क्लियर है कि जो मेरा Ellipse बनने वाला है वो कुछ इस तरह का बनने वाला है, क्योंकि मेरा ए का वैल्यू बड़ा है। तो इस तरह से हमने Ellipse को यहाँ पे ड्रॉ कर लिया, ठीक है। तो देखिए इस पॉइंट पे इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, ये हमारा एक्स एक्सिस पे यहाँ पे मेरा जो ए है वो फोर है, मतलब ये हो जाएगा फोर कॉमा जीरो, ठीक है। और या इस पॉइंट का क्या हो जाएगा मेरा कोऑर्डिनेट, तो ये एक्स एक्सिस यहाँ पे हम ले लेंगे जीरो कॉमा और मेरा वाई के लिए बी का वैल्यू क्या है बताइए, थ्री है। यहाँ पे आपको बात समझ में आ गया। तो ये four comma zero x comma y और ये एक्स कॉमा वाई, कोई दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए। अब देखिए अब हम क्या करते हैं, हम ऐसा मान लेंगे एक छोटा सा पतला सा ऐसे स्ट्रिप बना लेंगे। स्ट्रिप का मतलब क्या, एक छोटा सा एक रेक्टेंगल बना लेंगे जो बहुत ही छोटा है। इसका जो विड्थ है वो लेट से डी एक्स है। डी एक्स का मतलब क्या होता है, बहुत ही छोटा डिस्टेंस को हम लोग डी एक्स बोल रहे हैं, बहुत ही छोटा डिस्टेंस, बहुत ही पतला सा स्ट्रिप है ये। इस तरह का हम लोग बहुत सारा स्ट्रिप लेंगे, पूरा यहाँ से यहाँ तक का जितना भी एरिया है पूरा के लिए ऐसा स्ट्रिप ले स्ट्रिप ले लेंगे, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग एक स्ट्रिप लिए हैं और ये हमको रेक्टेंगल बनता हुआ दिख रहा है। अब आप जानते हैं ना रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, रेक्टेंगल का एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। तो जो लेंथ है, जो हमारा इसका लेंथ है वो वाई एक्सिस के अलोंग मिलेगा और जो इसका विड्थ है वो डी एक्स है, ठीक है। तो जो इसका लेंथ है वो आप देख सकते हैं, वो मान लेते हैं हमको वाई है और विड्थ हम मान लिए हैं डी एक्स है। अब हम इसका जब Integration कर देंगे, लिमिट रख देना है जीरो से लेके, क्योंकि यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ से जीरो रखेंगे और कहाँ तक ये हमारा जा रहा है, फोर तक। तो लिमिट जीरो से फोर रख के जब आप इसको इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है, तो ये मेरा एक वाला, इस वाला पोर्शन का बस एक पार्ट का फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो आपको रीजन दिख रहा है उसका एरिया निकल जाएगा। और अगर हम साथ ही इसको फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो इस, इसका, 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 इसका मतलब चारों क्वाड्रेंट का जो एरिया बाउंडेड है कर्व से वो सारा का निकल जाएगा। तो हम लोग यही करते हैं, ठीक है। तो अब आपको पता चल गया एरिया हम लोग कैसे निकालते हैं। तो आपको पता चला कि Area of Ellipse अगर आपको निकालना है तो you can do what, आप फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, जीरो से फोर लिमिट लेंगे वाई डी एक्स को, ठीक है। अब ये जो वाई है वो क्या है, y is equal to our function. तो y हमारा जो यहाँ पे क्वेश्चन इक्वेशन दे रखा है इसमें से y का वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो चलिए हम y का वैल्यू पहले, तो देखिए y का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे हम लोग y square upon nine को ऐसे ही लिखते हैं। इस तरफ हमारा वन था, x square minus x square upon sixteen को इधर लेके आ गए, ठीक है, और आर एच एस साइड में लेके आ गए हैं, ठीक है। तो अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, देखिए वाई स्क्वायर का वैल्यू निकालेंगे तो ये नाइन इसके साथ मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो हम लोग लिखेंगे nine into one minus x square by sixteen. अब इसको जरा सॉल्व कर लेते हैं। देखिए इसको एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। अब हमको y का वैल्यू निकालना है, इसके उस स्क्वायर को हटाना है तो रूट लगाना पड़ेगा, ठीक है, रूट लगाना पड़ता है, आप जानते हैं। अब आप देखिए यहाँ से नाइन हम अगर रूट से बाहर लेंगे तो थ्री हो जाएगा, और सिक्सटीन को भी अगर हम बाहर ले लेंगे तो ये नीचे में फोर हो जाएगा, और रूट के अंदर क्या बचेगा, सिक्सटीन माइनस एक्स स्क्वायर। यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो थ्री बाई फोर आ गया, और ये जो सिक्सटीन हम इसको क्या लिख सकते हैं, फोर का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर। और यही चीज़ अगर आप ध्यान से देखिएगा तो थ्री बाई फोर ये हमारा एक ए था, ये क्या था, ए था, तो इसको हम लिख सकते हैं, ये इस फॉर्मेट में आ गया। किस फॉर्मेट में आ गया, A square minus x square. और ये आप रूट के अंदर a square minus x square का Integration का फार्मूला आप पढ़े हैं कैसे निकलता है, तो मेरा काम था इस चीज़ को निकालना। अब देखिए कितना मजेदार तरीके से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो three by four under root four square minus x square आया है। तो अब आप यहाँ पे देखिए हमारा जो है ये हो जाएगा फोर इंटू लिमिट हो जाएगा जीरो से फोर, वाई का वैल्यू क्या आया हमारे पास थ्री बाई फोर, ये वाई का वैल्यू आया है थ्री बाई फोर, ठीक है, और रूट के अंदर हमारा आया हुआ था फोर का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर, और यहाँ पे हम लोग डी एक्स लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि हम लोग एक्स का रिस्पेक्ट में Integration पूरा हो रहा है। इतना करने के बाद अगर आप ध्यान से थोड़ा सा देखेंगे तो ये थ्री बाई फोर तो कॉन्स्टेंट नंबर है, इसको हम लोग बाहर ले सकते हैं Integration का, तो ये हो जाएगा four into three upon four, और यहाँ पे क्या बचेगा जीरो से फोर लिमिट, और यहाँ पे हमारे पास बच रहा है फोर का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर डी एक्स, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ये जो है under root four square minus x square d x का Integration जब करेंगे, ये तो फार्मूला है ना, ये तो हम लोग जानते हैं since under root a square minus x square का जब हम लोग Integration करते हैं तो इसका फार्मूला जानते हैं क्या? अगर नहीं जानते हैं तो देखिए ये होता है x by two into a square minus x square plus a square by two sine inverse x by a, ठीक है, ये हमारा फार्मूला होता है, कोई दिक्कत आपको यहाँ तक नहीं होना चाहिए, ये हमारा फार्मूला था। इसका कहने का इतना सा मतलब है जब इस वाला पूरा चीज़ का आप Integration करेंगे तो ये, ये आता है आंसर, तो ये भी तो हमारा सेम फॉर्मेट में है, तो हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। चलिए तो देखिए यहाँ पे पहले ये फोर और ये फोर कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा, यहाँ पे हमारे पास बच रहा है थ्री, और यहाँ पे हम लोग लिमिट रखेंगे जीरो से फोर, और यहाँ पे आपको दिख रहा है ये है four square minus x square d x. तो अब इसका Integration आराम से कर दीजिए। देखिए आप क्या जानते हैं इस चीज़, इसका एक मतलब ये इस फॉर्मेट में इसका आंसर ये आता है, तो यहाँ पे ए है उसका प्लेस पे फोर रख देंगे, बाकी तो सब सेम आएगा, तो ये हो जाएगा थ्री, ठीक है। और चलिए हम इसको वैल्यू को रखते हैं, तो एक्स देखिए ये जो लिमिट जीरो, ये जो लिमिट आपको दिख रहा है जीरो से फोर, ये क्या चीज़ का लिमिट है, तो ये लिमिट एक्स का है, दिख रहा है ना यहाँ पे डी एक्स का रिस्पेक्ट में Integration हो रहा है, तो ये एक्स का लिमिट है। तो जहां जहां भी एक्स दिख रहा है वहां पे हम लोग क्या रख देंगे, अपना लिमिट रख देंगे, क्या रख देंगे, अपना लिमिट रख देंगे। जो हमारा इसके हिसाब से ए था और इस क्वेश्चन के हिसाब से फोर है, तो एक्स का प्लेस पे हमको फोर रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए एक्स बाई टू है, तो हमारा क्या हो जाएगा, upper limit minus lower limit होता है पहला, ठीक है ना। तो पहला हम अपर लिमिट रख रहे हैं, तो अपर लिमिट हमारा फोर है, तो एक्स का प्लेस पे फोर बाई टू हो जाएगा। अंडर रूट देखिए यहाँ पे ए का स्क्वायर, ए का स्क्वायर क्या होगा मेरा, फोर का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर, और एक्स का प्लेस पे भी आप जानते हैं क्या रखना है, यहाँ भी फोर रखना है, ठीक है ना, तो ये भी फोर ही रखना है, plus a square by two sine inverse x, x का वैल्यू क्या है फोर बाई ए। तो ये तो हमने क्या किया है, अपर लिमिट को अभी रख दिया यहाँ पे, यहाँ पे हम क्या किए हैं, अपर लिमिट को रख दिए हैं। देखिए साथ ही ए का वैल्यू भी हमको तो पता दिया था, क्वेश्चन में दे रखा है ना, फोर दिया था, तो यहाँ पे आप फोर रख दीजिए अपर लिमिट। अब यहाँ भी ए का वैल्यू आपको क्या रखना है, फोर रखना है, क्योंकि ये तो क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो ये अपर लिमिट रख दिए। अब लोअर लिमिट रखना पड़ेगा, लोअर लिमिट मतलब कि इसी चीज़ में एक बार लोअर लिमिट रखना है, जहाँ जहाँ एक्स का जगह पे फोर रखे हैं लोअर लिमिट जीरो है, तो यहाँ पे हो जाएगा जीरो बाई टू। यहाँ पे ए का वैल्यू आपको पता था कितना था, फोर का स्क्वायर माइनस एक्स का प्लेस पे लोअर लिमिट मतलब जीरो का स्क्वायर, फिर प्लस ए का स्क्वायर, ठीक है, ए का स्क्वायर मतलब फोर का square by two, sine inverse x का प्लेस पे हो जाएगा जीरो और एक ए का प्लेस पे क्या हो जाएगा फोर। तो ये हमने क्या किया, लोअर लिमिट को रख दिया है। अब इसको आप सॉल्व करिए दोस्तों, इसको आराम से सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ से आप सीधा देखिए फोर का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर क्या हो जाएगा जीरो, तो ये वाला पूरा चीज़ जीरो हो गया, ठीक है। चलिए हम यहीं पे लिख देते हैं। तो देखिए यहाँ पे थ्री था, बाहर में थ्री लिखते हैं अभी, ठीक है, और ये हमने बड़ा सा ब्रैकेट लगा दिया, ये पूरा चीज़ तो जीरो बन गया, तो जीरो प्लस ये फोर का स्क्वायर है नीचे टू है, तो मतलब कि फोर का स्क्वायर सिक्सटीन बाई टू का मतलब एट हुआ। Sine inverse four by four कितना होगा, फोर बाई फोर वन होगा। साइन इनवर्स वन, साइन अपना वैल्यू वन कब देता है, तो पाई बाई टू पे देता है, तो ये हो जाएगा प्लस, प्लस नहीं ये मल्टीप्लाई में है, तो ये हो जाएगा पाई बाई टू और ये टू इस एट को कर देगा फोर, कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको पाई मिल रहा है, ध्यान रखना यहाँ से पाई मिला। अब आइए माइनस लोअर लिमिट इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए फोर स्क्वायर माइनस जीरो, ये तो फोर स्क्वायर रहेगा और इसको सॉल्व करेंगे ये भी जीरो बन गया, ये भी क्या जीरो बन गया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए क्या आंसर आएगा, यहाँ भी पूरा जीरो हो जा रहा है। तो यहाँ पे हमारा जो है, यहाँ पे जो हमारा है, अब देखिए दोस्तों ये तो पूरा जीरो हो गया और यहाँ पे साइन ये भी जीरो आएगा और साइन जीरो अपना किस वैल्यू पे साइन जीरो आता है बताइए, तो ये हमारा जीरो पे आता है, तो ये इसको जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे ये भी जीरो, मतलब ये तो पूरा जीरो बन गया। तो कहने का मतलब क्या है, अब इसको देखिए यहाँ पे क्या बच रहा है, थ्री, इसको सॉल्व करेंगे, जब आप इसको सॉल्व करिएगा थ्री को जीरो से करेंगे जीरो और यहाँ पे है थ्री इंटू फोर हो जाएगा और मल्टीप्लाई में पाई बचा, ठीक है। ये हमारा आंसर आया, इसको हम लोग लिख सकते हैं ट्वेल्व पाई, ये क्या होता है ट्वेल्व पाई होता है।
यहाँ से दोस्तों हमारा twelve pi square unit answer आ गया।
तो यहाँ से हमारा जो है आंसर तो आ चुका है। अब ये सही आया कि नहीं आया वो कैसे पता करेंगे, तो उसके लिए भी एक तरीका है। देखिए कभी भी याद रखिएगा Ellipse का जो एरिया होता है, कभी भी ध्यान रखिएगा Ellipse का एरिया होता है वो होता है A into B into pi, या पाई ए बी भी आप बोल सकते हैं, पाई ए बी, यही इसका एरिया होता है। तो देखिए हमारा जो आंसर आया है वो ए हमारा दिया हुआ था ना क्वेश्चन में फोर इंटू थ्री मतलब कि ट्वेल्व, और ट्वेल्व पाई आ गया। तो इस तरह से आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं लास्ट में एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। Thank you.